मिडियलिस्ट की जंग लगतार खतरनाक होती जा रही है अब तक परदे की पीछे से इसराइल पर हमला करने वाला इरान अब खुलकर वार पलट वार कर रहा है पिछले छे मेने में इरान इसराइल पर दो बार हमला कर चुका है एक अक्टूबर को हुए इरानी हमलों का इसराइल ने भी बद्रापूरा कर दिया है इसराइल ने पचीज दिन बाद इरान को उसी की भाशा में जवाब दे कर अपना इंतिकाम लिया इसराइली सेना ने दावा किया कि इरान में सैने ठीकानों पर सटीक हमले हुए इसराइल ने अमेरिका को बताया कि उसने इरान के मिलिटरी ठीकानों, पावर प्लान्ट और ओयल रिफाइनरी पर हवाई हमला किया ऐसा नहीं है कि इरान को इस्राइल के संभावित हमलों का अन्देशा नहीं था इरान भी इस्राइल के जवाबी हमले को लेकर पूरी तरह से तयार था ऐसा दवाए कि इरान को उसके सहयोगी देश रूस ने भी बड़ा अलर्ट दिया था रूस ने इसराइल के हवाई हमलों से पहले ही इरान को चितामनी दी थी बताया जाता है कि खूफिया जनकारी इसराइल के इरानी सैनेटी कानों पर हमलों की घोशना से कुछ घंटे पहले दी गई थी स्काइ न्यूज अरेविया की रिपोर्ट के मताबिक एक कटूबर को इरान के हमले के जवाब में इसराइल के दूसरे दौर के हमले से कुछ घंटे पहले रूस ने तहरान को खूफिया जनकारी मुहया कराई थी बावजद इसके इरान को नुकसान हुआ इरान ने पुष्ठी कि इसराइल ने राजधानी तहरान के साथसात अन इल्लाकों में भी मिलिटरी साइड्स को निसाना बनाया इरान ने कहां क्युद हमा के सुनाए दिये भी इसराइली हमले को रोकने वाली air defense system के सक्री होने के कारण थे इरान ने कहा कि उन्हें इसराइली हमलों से ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ इरान ने पुछ्टी की है कि इसराइली हवाई हमले में उसकी एयर डिफेंस फोर्स के चार सैनिक मारे गए हैं रिपोर्ट के मताविक मरने वाले सभी लोग इरानी एयर डिफेंस से जुड़े थें हाला कि इरान ने उनकी तैनाती की जगह नहीं बताई है वही इसराइल ने अपने हमलों के बाद इरान से हिसाब बराबर होने की बात की साथी इसराइल ने चितामनी देखी अगर तेहरान ने हमलों का जवाब दिया तो उसे भारी कीमत चुकानी पड़ेगी साथी अमेरिका और विटेन दोनों ने ही इरान से संगर्स को और बढ़ाने से बचने का अग्रह किया वहीं इसराइल के इरान पर हमलों को लेकर रूस ने भी कड़ी प्रितिक्रिया दी है रूस ने अंदेशा जताया है कि ताजा हमले मिडेलिस्ट के तनाव को बढ़ा सकते हैं साथी इसराइल और इरान का संगर्स काफी बढ़ सकता है इस दोरान रूसी विदेश मंतराले के प्रवक्ता मारिया जखारोवा ने कहा कि इराके में चल रही विस्पोटक विद्धी चिंता जनक है हम सभी संबद्धित पक्षों से सयम बरतने, हिंसा को रोकने और इस्तिती को विनाश कारी हालात में बदलने से रोकने का आहवान करते हैं इरान को जवाबी का रवाई के लिए उकसाना बंद करना और और नियंतर विद्धी के चक्र से मुक्त होना आवश्यक है इरान पर हुए इसराइली हमले पर इरानी न्यूज एजनसी तस्नीम ने कहा कि इरान इसराइल के किसी भी हमले का जवाब देने के लिए तयार है मामूली बताया और IDF पर हमले को लेकर बढ़ा चढ़ा कर दावे करने का आरोप लगाया पर हमले कर दावे कर दावे कर दाया अअटिए. एक tätä कर दो問 सकततुप येद्गों करदो लगा कर दो लगा है जमदाया ज刃ने है आरोप लगा. झाल झाल